Hello friends, welcome to my new blog. तो फ्रेंड्स अभी मैं हूँ buxar patna highway पे, जो कि नया बनकर अभी तैयार हुआ है। तो यहाँ पे जैसे ही हम लोग buxar पार करते हैं तो buxar पार करते ही आपको एक Toll Plaza मिल जाएगा। buxar जैसे ही पार कीजिएगा तो वहाँ पे आपको टोल देना पड़ेगा। तो चलिए मैं आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ और मैं Toll Plaza के पास ही हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए, यहाँ पे यहाँ से Toll Plaza पाँच सौ मीटर दूर है। और ये जो सामने आपको दिख रहा है, ये देखिए यही है Toll Plaza. और किनारे में ये सारे आपको जो राष्ट्रीय राजमार्ग के जो नियम कानून होते हैं, जो भी रूल्स होते हैं, वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में बोर्ड लगा दिया गया है। यहाँ पे ये जो गाड़ियों के लिए जो टैक्स लगेगा पैसा, जो अभी लिखा नहीं गया वो बोर्ड लगा हुआ है। और ये जो भी नियम होता है वो लगाया गया है कि कौन सी गाड़ियाँ किस रेंज में किस रेट में निकली, कौन सी गाड़ियाँ फ्री हैं या जो भी है, तो वो सब लगा। और ये सामने आपको Toll Plaza दिखेगा। Toll Plaza के ये देखिए ऑफिस भी पूरा बनकर रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स ये जैसे ही buxar पार करके आप चुरामनपुर आइएगा, चुरामनपुर के बाद एक किलोमीटर बाद दल सागर पड़ेगा और दल सागर से ठीक एक या डेढ़ किलोमीटर पर ये Toll Plaza है। तो चलिए मैं आपको इसको नज़दीक से दिखाता हूँ। ये देखिए दोनों तरफ ये इंग्लिश में बोर्ड आ गया अभी और पीछे आपको हिंदी में दिख रहा था। तो चलिए मैं इसको नज़दीक से आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैं अभी Toll Plaza के पास हूँ और यहाँ पे ये इस साइड में आपको Toll Plaza का ऑफिस दिख जाएगा ये। और ये आप देखेंगे बैरियर वगैरह भी सब लग कर रेडी हो गया है, लेकिन अभी स्टार्ट नहीं किया गया है इसको, पूरी तरह से ये रेडी हो चुका है। और अभी दोनों साइड से ये रोड छोड़ा गया है गाड़ियों को आने जाने के लिए। गाड़ियाँ इस इस रोड से ही पास करती हैं, दोनों तरफ रूट दिया गया है। तो जैसे ही buxar पार करते ही दल सागर के पास पड़ेगा। और इधर देखिए फ्रेंड्स आज होली का दिन है तो पूरा रोड खाली है, रोड पे एक भी गाड़ी देखने को नहीं मिल रही है। तो फ्रेंड्स इस साइड में भी देखिए, उस उधर से जो लोग आएंगे पटना साइड से तो उनके लिए भी अलग से बोर्ड लगा वो बोर्ड लगा हुआ है, जो भी रूल्स के बोर्ड होते हैं वो लगा हुआ है यहाँ पे। तो अभी जब ये रोड चालू हो जाएगा तो फ्रेंड्स फोर व्हीलर जैसे ही आप लेके आएंगे तो आपको टैक्स यहाँ पे देना पड़ेगा। अभी तो फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग चल रहे हैं, मैं भी चल रहा हूँ खुद, लेकिन उसके बाद अब ये चार्ज लगना शुरू हो जाएगा। मुझे लग रहा है कि ये पंद्रह बीस दिन में या एक महीने के अंदर ही चालू कर दिया जाएगा। तो और आगे चलने के बाद फिर Toll Plaza आगे होगा, उधर का तो मुझे पता नहीं, लेकिन ये यहाँ पे फ़िलहाल है buxar पार करते ही। तो आप जब जब भी इधर से गुजरिए तो मतलब ध्यान में रखिए कि यहाँ पे Toll Plaza है और टैक्स यहाँ पे कटेगा। आप देखिए इस रोड का चार्ज कितना कटता है, जो buxar के पास जो Toll Plaza है। और अभी देखिए इसमें कितना चार्ज किया जा रहा है कि फोर व्हीलर का कितना लगेगा, ट्रक बस का कितना लगेगा, कमर्शियल गाड़ी का कितना लगेगा, अब देखिए यहाँ पे बाइक का टैक्स लगता है या नहीं, मतलब बाइक का टोल लगेगा या नहीं ये तो मुझे पता नहीं, क्योंकि फ़िलहाल जो highway चालू हो रहे हैं उनमें बाइक का भी टोल लग रहा है चालीस रुपये। जैसे जैसे कि अभी हमारे यहाँ जो यूपी में पूर्वांचल एक्सप्रेसवे चालू हुआ है वहाँ पे चालीस रुपये लगता है toll plaza bike का भी। तो अब देखिए यहाँ पे भी बाइक का टोल लगता है या फ्री ऑफ कॉस्ट रहता है। अगर बाइक वगैरह का भी टोल लगेगा तो हमारे लिए तो दिक्कत ही हो जाएगी, क्योंकि हमें हमेशा बराबर आना जाना है इस रोड से, क्योंकि मतलब घर भी इधर ही है अपना गांव, सारी रिश्तेदारी या मतलब कुछ काम भी पड़ता है तो इसी साइड में पड़ता है, तो फिर दिक्कत होगा। आप देखिए क्या होता है, या कुछ buxar के लोगों के लिए जो पास के लोग हैं, लोग लोग कुछ व्यवस्था की जाएगी। ऐसा मैंने सुना है कि कोई कार्ड बनाया जाएगा जो लोकल लोगों के लिए बनाया जाएगा, जो कि मतलब उस कार्ड के थ्रू मतलब toll plaza पास करेंगे। तो देखिए क्या होता है। चलिए मिलता है आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए thanks to all of you. और वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा।